डॉक्टर, कोविड 19 बीमारी का मेरा treatment तो पूरा हो गया है, लेकिन मैं नॉर्मल कब से हो जाऊंगा? ये एक कॉमन प्रश्न है जो हर उस डॉक्टर से पूछा जाता है जो कोविड 19 पॉजिटिव पेशेंट्स का treatment करते हैं। मैं dr sumit shrivastava आज आपको उन कॉमन प्रॉब्लम्स के बारे में बताऊंगा जो कोविड 19 पॉजिटिव पेशेंट्स अपनी रिकवरी फेज में महसूस करते हैं, और मैं उन कॉमन प्रॉब्लम्स के कुछ कॉन्क्रीट सॉल्यूशंस के बारे में आपको सजेशंस दूंगा। फ्रेंड्स, कहते हैं we should never lose hope, when the sun goes down the stars come out. COVID 19 positive patients अपने treatment और अपने रिकवरी फेज के दौरान डेफिनेटली कुछ कठिन दौर से गुजरते हैं, but maximum COVID 19 positive patients कुछ दिनों से कुछ हफ्तों के अंतर में अपनी सभी नॉर्मल एक्टिविटीज को रिज्यूम कर लेते हैं। पोस्ट कोविड सिनारियो में पेशेंट्स कुछ कॉमन सिम्टम से गुजरते हैं, वो है fatigue, chest pain, chest heaviness, palpitations, breathlessness, short term memory loss और कुछ पेशेंट्स में होता है एंजाइटी और डिप्रेशन। इन प्रॉब्लम्स के बारे में विस्तार से मैं बताऊंगा वीडियो के अगले पार्ट में। कोविड के रिकवरी फेज में जो सबसे कॉमन सिम्टम पेशेंट्स रियलाइज करते हैं वो है फटीग। इसका मतलब है रिकवरी फेज में पेशेंट्स एक अजीब सी थकान महसूस करते हैं। चेस्ट रिलेटेड तीन कॉमन सिम्टम्स जो पेशेंट्स रियलाइज करते हैं वो है चेस्ट पेन, चेस्ट हैवीनेस और पाल्पिटेशंस। कई पेशेंट्स को उनके रिकवरी फेज में छाती में दर्द का एहसास होना, छाती पे एक अजीब से दबाव का एहसास होना और कुछ पेशेंट्स को छाती की धड़कन का एहसास होना कॉमनली देखा जाता है। ये सभी कंप्लेंट्स पेशेंट्स को मोस्टली एट रेस्ट होते हैं या बहुत बार एक्सर्शन करने पर या किसी फिजिकल एक्टिविटी के करने पर बढ़ जाते हैं। पोस्ट कोविड फेज में ब्रेथलेसनेस या सांस की तकलीफ होना एक ऐसा सिम्टम है जिस पर पेशेंट्स को थोड़ा एक्स्ट्रा ध्यान देना चाहिए। ये सिम्टम स्पेशली उन पेशेंट्स में देखा जाता है जिनका कोविड 19 बीमारी में लंग इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा हो या सीटी स्कैन करने के वक्त ऐसा देखा गया हो कि पेशेंट्स का कोरैड स्कोर ज़्यादा है। कुछ माइनॉरिटी पेशेंट्स में शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस होता है जिसकी वजह से इंटरमिटेंटली पेशेंट्स कुछ छोटी चीज़ें भूलने लगते हैं। कुछ पेशेंट्स में पोस्ट ट्रॉमेटिक स्ट्रेस डिसऑर्डर जैसे कि एंजाइटी, डिप्रेशन, इन चीज़ों की भी शिकायत की जाती है। ऐसे पेशेंट्स को कभी रात को घबराहट होना, रातों को नींद नहीं आना, किसी काम में मन नहीं लगना, इन चीज़ों का एहसास होता है। इस लंबी लिस्ट को देखकर आपको घबराना नहीं है क्योंकि मैक्सिमम पेशेंट्स इन सभी प्रॉब्लम्स में से पूरी तरीके से बाहर आ जाते हैं। Ministry of health and family welfare India के दिए गए गाइडलाइंस के अनुसार इन चीज़ों को फॉलो करके हम पोस्ट कोविड फेज में होने वाले कॉम्प्लिकेशंस को कम ही नहीं कर सकते, बल्कि उनसे एक अच्छी तरीके से लड़ भी सकते हैं।
पोस्ट कोविड फेज में प्रॉपर रिकवरी के लिए जो सबसे पहली एडवाइस जो मैं अपने पेशेंट्स को देता हूं वो है एडिक्वेट रेस्ट। एडमिटेड पेशेंट्स में डिस्चार्ज के बाद और होम क्वारंटाइन वाले पेशेंट्स में 15 दिन के आइसोलेशन के बाद ऐसा सजेशन दिया जाता है कि वन वीक का कंप्लीट रेस्ट किया जाए। ऐसा कई बार देखा जाता है कि पेशेंट्स अपनी नॉर्मल फिजिकल एक्टिविटीज़ को जल्द रिज्यूम कर लेते हैं, जिसकी वजह से उन्हें काफ़ी थकान का एहसास होता है। दूसरा इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन जो सभी पेशेंट्स को दिया जाता है वो है to continue the suggested treatment. Discharge के वक्त या होम आइसोलेशन के वक्त बताया गया पूरा treatment, चाहे वो मल्टीविटामिन्स हो या बाकी सभी दवाएं हो, उनको प्रॉपर तरीके से लेना बहुत ज़रूरी होता है। ऐसा कई बार देखा जाता है कि पेशेंट्स या तो मेडिसिन्स लेना भूल जाते हैं या मेडिसिन्स नहीं लेते, जिसकी वजह से उनका रिकवरी फेज प्रोलॉन्ग हो जाता है। तीसरा इंस्ट्रक्शन जो पेशेंट्स को दिया जाता है वो है proper hydration and exercise. Recovery phase में पानी का इंटेक बढ़ाने की वजह से हमारी बॉडी से टॉक्सिक प्रोडक्ट्स क्लियर हो जाते हैं। उसी के साथ साथ डॉक्टर पेशेंट्स को इंस्ट्रक्शन देते हैं कि 10 से 15 मिनट की बेसिक वॉकिंग करके वो अपनी एक्सरसाइज कैपेसिटी धीरे से बिल्ड करें, जो कि रिकवरी फेज में पेशेंट्स को काफ़ी कॉन्फिडेंस देता है। चौथा कॉमन इंस्ट्रक्शन जो पेशेंट्स को दिया जाता है वो है योगा एंड प्राणायाम, जो कि कई बार नेग्लेक्ट हो जाता है। प्राणायाम की मदद से हम हमारे रेस्पिरेटरी रिजर्व्स को बढ़ा सकते हैं। उसी तरह से योगा के बेसिक स्ट्रेचिंग के थ्रू हम हमारी बॉडी की एक फिजिकल कंडीशनिंग कर सकते हैं, जिसकी वजह से रेस्पिरेटरी सिम्टम्स जैसे कि चेस्ट हैवीनेस, चेस्ट पेन और ब्रेथलेसनेस जैसी चीज़ों में काफ़ी आसानी हो जाती है और इवेंचुअली हमारी एक्सरसाइज कैपेसिटी बिल्ड हो जाती है। पांचवा इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन जो पेशेंट्स को दिया जाता है वो है to follow nutritious diet. Covid nineteen infection में बाकी इन्फेक्शंस की तरह कुछ केमिकल्स रिलीज होते हैं बॉडी में, जिनकी वजह से एपेटाइट काफ़ी कम हो जाती है। ऐसे टाइम पे हम डॉक्टर्स पेशेंट्स को सजेशन देते हैं कि इच्छा न होने पर भी रेगुलर मील इंटेक लेना ज़रूरी होता है। हमारी डाइट में एडिक्वेट अमाउंट में नट्स, फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, मिल्क का इंक्लूजन करके हम हमारी बॉडी को प्रोटीन और एनर्जी की जो रिक्वायरमेंट है वो सही तरीके से दे सकते हैं। छठा इंस्ट्रक्शन जो कुछ स्पेसिफिक पेशेंट्स में दिया जाता है वो है to work on the memory. जो पेशेंट्स को शॉर्ट टर्म मेमोरी लॉस होता है या अटेंशन डेफिसिट जैसी प्रॉब्लम्स होती हैं, ऐसे पेशेंट्स में पजल सॉल्विंग, पहेलियां बुझाना या कुछ मेमोरी गेम्स का सहारा लेकर इन प्रॉब्लम से दूर रहा जा सकता है। सातवां इंस्ट्रक्शन जो पेशेंट्स को दिया जाता है वो है to have a good social and personal connect. Friends and family members के साथ रेगुलर बेसिस पर इंटरेक्शन करना पेशेंट्स के अर्ली एंड फास्ट रिकवरी में काफ़ी कारगर साबित होता है। ऐसा देखा जाता है कि जो पेशेंट्स रेगुलर बेसिस पर सोशल मीडिया जैसे कि व्हाट्सएप, Facebook, इन सभी चीज़ों पे अपने फ्रेंड्स के साथ इंटरेक्ट करें तो वो जल्द रिकवर हो जाते हैं। जहां तक पर्सनल कनेक्ट का सवाल है, अपने आप को किसी ऐसी चीज़ में मेंटली ऑक्यूपाइड रखना जैसे कि बुक्स पढ़ना, म्यूज़िक सुनना, Youtube पर कोई मोटिवेशनल वीडियो देखना, ये सभी पेशेंट्स को मोटिवेटेड ही नहीं रखता बल्कि एक कंस्ट्रक्टिव माइंडसेट से सजेस्ट करता है कि इस बीमारी में से वो जल्द बाहर निकल सकते हैं।
आखिरी और बहुत इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन जो पेशेंट्स को दिया जाता है वो है to focus on the alarming signals. Covid के रिकवरी फेज में कुछ माइनॉरिटी पेशेंट्स कार्डियक या रेस्पिरेटरी कॉम्प्लिकेशंस के शिकार हो सकते हैं। ऐसे वक्त कोई भी अनयूजुअल या परसिस्टेंट सिम्टम जैसे कि छाती में बहुत ज़्यादा दर्द होना, छाती में दबाव महसूस होना, हद से ज़्यादा सांस की तकलीफ होना, ऐसा कोई भी सिम्टम आने पर जल्द से जल्द अपने ट्रीटिंग डॉक्टर से संपर्क करके आगे होने वाली डिफिकल्टीज को टाला जा सकता है। अल्टीमेटली मैं मेरे पेशेंट्स को सलाह देता हूं कि कोविड के रिकवरी फेज में होने वाली डिफिकल्टीज को हमें ज़िंदगी भर थोड़ी झेलना है। It's just a matter of few days. इन सभी प्रॉब्लम्स को एक चैलेंज की तरह फेस टू फेस कन्फ्रंट करना ही सबसे अच्छा तरीका होता है इन प्रॉब्लम्स में से बाहर निकलने का। फ्रेंड्स, फाइनली एक बात समझना हम सबके लिए बहुत ज़रूरी है। Recovery is a process, it takes time, it takes patience, but the end result is extremely rewarding.